हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 5 July 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस हैं। PDF अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप इसे वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोड का लिंक आएगा वहाँ से ले सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में बनने जा रहा है? आंसर होगा जयपुर। ओके, जयपुर में ये बनने जा रहा है और इसका नाम होगा आरसीए स्टेडियम। 100 एकड़ ज़मीन में बनेगा और लागत होगी 350 करोड़ रुपए। स्टेडियम की क्षमता होगी 75,000 दर्शकों की। ओके, तो देख लेते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा पहला और दूसरा स्टेडियम कौन सा है। तो अहमदाबाद में है मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम, वो सबसे बड़ा है। उसकी कैपेसिटी दर्शकों की 1.1 लाख दर्शकों की है। ओके, और दूसरा है ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न स्टेडियम, वहाँ पर 1.02 लाख लोग बैठ सकते हैं। और तीसरा जयपुर में होने जा रहा है। यहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटीज़ होंगी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेन ग्राउंड होगा, दो प्रैक्टिस ग्राउंड होंगे जिनमें रणजी मैच भी हो सकेंगे, वर्ल्ड क्लास क्रिकेट एकेडमी होगी, क्लब हाउस होगा। ओके, दो चरणों में बनेगा, करीब 24 महीने का वक्त लग सकता है ऐसा बताया गया है। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव महेंद्र शर्मा ने ये जानकारी दी है ओके मीडिया को। ओके, एक क्वेश्चन है आपसे, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि हाल ही में आईसीसी के चेयरमैन पद से किसने इस्तीफा दिया है? नाम आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और दुनिया भर में विवाद का विषय बना हुआ है, भारत में ख़ास तौर पे, इंडिया में ख़ास तौर पे, और ये समझना भी चाहिए आपको इस पूरे मुद्दे को। क्वेश्चन होगा, किसने Corona vaccine का ह्यूमन ट्रायल जल्द करके 15 अगस्त को लॉन्च करने की डेडलाइन तय की है, जिससे मेडिकल जगत में विवाद हो गया, तहलका मच गया? आंसर है ICMR, Indian Council for Medical Research. इसको थोड़ा डिटेल में समझना होगा, मैं बता रहा हूँ। देखिए, कोरोना वायरस की वैक्सीन बनाने को लेकर दुनिया भर में काम चल रहा है, रिसर्च चल रहा है और कई देश काफ़ी जल्दी में है, हड़बड़ी में है, होड़ लगी हुई है। और भारत में drug controller general of India ने एक कंपनी है भारत बायोटेक, उसको उसकी वैक्सीन है कोवैक्सीन, उसके ह्यूमन ट्रायल की परमिशन दी हुई है जो जुलाई में शुरू होनी है, अभी शुरू हो चुकी होगी। ओके, तो फेज़ वन और फेज़ टू का ह्यूमन ट्रायल होना है। इस बीच क्या हुआ है, आईसीएमआर के डायरेक्टर जनरल यानी डीजी बलराम भार्गव ने भारत बायोटेक और कई मेडिकल कॉलेजेज को, यानी 12 लगभग हैं वहाँ पर जहाँ पर ये ट्रायल होना है, तो उसको एक लेटर लिखा और कहा कि फास्ट ट्रैक मेथड से ह्यूमन ट्रायल जल्दी से करो ताकि 15 अगस्त तक वैक्सीन को लॉन्च किया जा सके। और लेटर में धमकी भरे लहजे में कहा गया था कि अगर इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया तो इसको सीरियसली देखा जाएगा।
और इसके बाद ये लेटर लीक हो गया और इससे भारत सहित दुनिया भर के मेडिकल जगत में ये चर्चा शुरू हो गई कि भारत में क्या हो रहा है, क्योंकि दुनिया के एक्सपर्ट का ये कहना है कि ह्यूमन ट्रायल में 12 से 18 महीने लगते हैं और इसी वजह से वैक्सीन में दुनिया भर के जो अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस हैं, जो दवा कंपनियां हैं, उनको देरी हो रही है। हेल्थ प्रोफेशनल से लेकर राजनीतिक गलियारों तक ये भी चर्चा होने लगी और ये कहा गया कि निजी स्वार्थों के चक्कर में सरकार जो है वो बिना मानकों का पालन किए हुए टीका लाने जा रही है। 15 अगस्त, क्योंकि उस वक्त स्वतंत्रता दिवस है उस दिन, ठीक है। देखिए, इस पूरे मुद्दे को समझने के लिए ये जानना होगा कि वैक्सीन का ट्रायल कैसे होता है, किन-किन स्टेज में होता है। तो सबसे पहले वैक्सीन का ट्रायल जो होता है चूहों पर किया जाता है, इसके बाद शुरू होता है ह्यूमन ट्रायल। पहले होता है क्लिनिकल ट्रायल। तो ये फेज चार फेज में होता है। पहले फेज में होता है स्मॉल ग्रुप ऑफ वॉलंटियर्स को ये वैक्सीन दी जाती है और इसमें वैक्सीन की सेफ्टी को लेकर जांच होती है कि कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है। फिर फेज टू आता है जिसमें कुछ सौ लोगों को, सम हंड्रेड लोगों को वैक्सीन का डोज दिया जाता है, वैक्सीन का डोज दिया जाता है, ट्रायल किया जाता है और इसमें वैक्सीन के प्रभाव को देखा जाता है कि ये कितना असरकारक है। फेज तीन में लार्ज स्केल पर ट्रायल होते हैं और अगर ये ट्रायल सफल हो जाता है तो रेगुलेटरी अथॉरिटी जैसे drug controller general of India है, वो वैक्सीन को मार्केट में उतारने का कंपनी को लाइसेंस दे देता है। और फिर आता है फेज़ फोर, जब लाइसेंस मिल गया और मार्केट में दवा उतार दी गई, तब मार्केट पर भी नज़र रखी जाती है कि जिन लोगों ने इस वैक्सीन का यूज़ किया है उस पर कोई गलत प्रभाव तो नहीं पड़ रहा है, और अगर कोरोना का ये वैक्सीन है तो वो कोरोना से बचा रहा है कि नहीं बचा रहा है। ओके, तो ये ऐसे इस तरह से ट्रायल होते हैं। और ऐसा भी नहीं होता है कि अगर किसी को वैक्सीन दिया गया तो उसको कोरोना का वायरस भी दे दिया गया साथ में, ताकि ये टेस्ट हो सके कि वैक्सीन कितना काम कर रही है और कितना काम नहीं कर रही है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो इसी वजह से बहुत लंबा टाइम लगता है। वो व्यक्ति जाता है जिसको वैक्सीन लगता है, वो माहौल में रहता है और ये देखा जाता है कि जिनके संपर्क में आया उनको कोरोना हुआ और इनको कोरोना क्यों नहीं हुआ। इस वजह से थोड़ा वक्त लगता है। तो ये बहुत ज़्यादा विवादित हो गया मामला और विवाद पर डब्ल्यू एच ओ को भी सामने आना पड़ा। तो डब्ल्यू एच ओ ने क्या कहा है? डब्ल्यू एच ओ की चीफ साइंटिस्ट है सौम्या स्वामीनाथन, इंडियन ही है। उनका ये कहना है कि फेज वन से फेज तीन तक जो ह्यूमन ट्रायल होते हैं उनमें छः से आठ महीने का वक्त लगेगा, वो भी तब जब बहुत तेज़ी से ट्रायल होंगे। ओके, और अभी तो फेज़ वन और फेज़ टू का ही ह्यूमन ट्रायल की परमिशन इस दवा कंपनी को मिली है। तो ये सवाल उठ रहा है कि क्या भारत तीसरे फेज़ को स्किप कर रहा है या फिर तीसरे फेज़ को नहीं करके सीधे लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है। तो इस जब बहुत ज़्यादा विवाद हो गया, आप मेरे बगल में तमाम न्यूज़ क्लिपिंग भी देख रहे हो, तो आईसीएमआर ने विवाद पर सफाई दी है और आईसीएमआर ने ये कहा है कि ह्यूमन ट्रायल में अब देर ना हो, इसलिए वैक्सीन बनाने वाली कंपनी और जो तमाम संस्थान हैं जो इसका ह्यूमन ट्रायल करने वाले हैं उनको लेटर लिखा गया था और जो भी होंगे वो विश्व स्तर पर जो भी साइंटिफिक प्रोसीजर्स हैं उसी के आधार पर ट्रायल होंगे। हालांकि आईसीएमआर ने ये नहीं बताया कि उसने जो 15 अगस्त की डेडलाइन दी थी कि 15 अगस्त को लॉन्च करेंगे हम दवा को, उसके बारे में उसने कुछ नहीं कहा। ओके, तो ये पूरा मुद्दा था कि कितनी जल्दीबाजी की गई और एक तरह से भारत जो इस वैक्सीन को बनाने का काम कर रहा था और काफ़ी शाबाशी मिल रही थी, लेकिन एक कदम से पूरी दुनिया में एक तरह से जगहंसाई सी हो गई है। ओके, तो अब इसमें आईसीएमआर को जो दो कदम पीछे हटना पड़ा है और अब वो नाम नहीं ले रहा है कि हम 15 अगस्त को इस वैक्सीन को लॉन्च कर देंगे। ओके, क्योंकि अगर वैक्सीन की ट्रायल होता है, क्योंकि दुनिया भर में ट्रायल फेल हुए हैं और कोई ज़रूरी नहीं होता है कि वैक्सीन जो है वो ट्रायल सफल हो जाए। सफल होता है तो बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन अगर सफल नहीं होता है तो फिर 15 अगस्त तक लॉन्च करना बड़ी मुश्किल होगी। तो ये एक इम्पोर्टेंट बात थी और बहुत ज़्यादा डिबेट जो होता है जिस मुद्दे पर, उसका क्वेश्चन बनने का संभावना काफ़ी ज़्यादा होती है, ख़ासतौर पर UPSC examination में, पीसीएस एग्जामिनेशन में और दूसरे एग्जामिनेशन में भी, एसएससी में भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा लंबा हो गया। कैसा लग रहा है Current Affairs ज़रूर बताना और दोस्तों को शेयर ज़रूर करना, ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, सबको पता होना चाहिए इन सब के बारे में। अगला क्वेश्चन है, भारत और चीन विवाद के बीच इंडिया की कंपनी हीरो साइकिल ने कितने करोड़ के व्यापार डील को रद्द कर दिया है? आंसर होगा 900 करोड़ रुपए। ओके, देखिए एलएसी पर जो चीन की हरकत हो रही है उसको देखते हुए देश की कई सारी कंपनियां चीन से कॉन्ट्रैक्ट तोड़ रही हैं और अब हीरो साइकिल के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं पंकज मुंजाल, ये नाम आप ध्यान रखना। ओके, हीरो साइकिल के सीएमडी हैं पंकज मुंजाल, तो उन्होंने ये कहा है कि 900 करोड़ रुपए की जो डील थी उसको रद्द कर दिया गया है। चीन और भारत के साथ जो विवाद हुआ है, 20 जवान जो हमारे शहीद हुए हैं, उसकी वजह से ये सब किया जा रहा है। ओके, और ये डील जो है वो अगले तीन महीने में पूरी होनी थी। दरअसल हीरो साइकिल जो है अपनी महंगी साइकिल के लिए पार्ट्स जो है इंपोर्ट करता है, बाहर से मंगवाता है और ये प्रोफेशनल साइकिलिस्ट के लिए होता है। और ये साइकिल की कीमत जो होती है बहुत ज़्यादा होती है, पंद्रह हज़ार से सात लाख रुपए तक की होती है। तो हीरो साइकिल या दूसरी साइकिल कंपनियां वो चाइना से पार्ट्स मंगवाती थी। तो हीरो साइकिल के जो सीएमडी हैं पंकज मुंजाल, उनका ये कहना है कि अब वो इन पार्ट्स के लिए चीन के बजाय जर्मनी में प्लांट लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं, वहाँ पर कर रहे हैं। ओके, उनका ये कहना है कि महंगी साइकिल की डिमांड हाल के दिनों में काफ़ी बढ़ी है, हालांकि सस्ती साइकिल की डिमांड कम हुई है। मतलब जिनके पास पैसे नहीं हैं, कम पैसे हैं, जो छोटी साइकिलें खरीदते थे, मतलब सस्ती साइकिलें खरीदते थे, वो अब नहीं खरीद रहे हैं, लेकिन जो महंगे, जिनके पास पैसे हैं वो महंगी साइकिल अभी भी खरीद रहे हैं। तो ये एक डिमांड है और उसी वजह से वो कंपनी जो है आगे बढ़ रही थी और जो महंगी साइकिलें हैं उस पर काम कर रही थी। ओके, वैसे लुधियाना में एक साइकिल वैली डेवलप हो रहा है, तो ये भी सवाल हो सकता है आपके एग्जामिनेशन के लिए कि भारत में किस शहर में साइकिल वैली को डेवलप किया जा रहा है। ओके, तो वो है लुधियाना। तो वहाँ पर डेवलप हो रहा है और उसके तैयार होते ही इंडियन कंपनियाँ जो हैं वो हाईटेक साइकिल के मामले में चीन से टक्कर ले सकेंगी, तमाम पार्ट्स जो हैं यहीं बनने लगेंगे। ठीक है, तो हीरो साइकिल बात हो रही है, हीरो साइकिल ने ये काम किया है। मुख्यालय कहाँ है? लुधियाना पंजाब में। स्थापना कब हुई थी? 1956 में। और फाउंडर कौन है? ब्रजमोहन लाल मुंजाल। अगला क्वेश्चन है, इसरो के मंगलयान ने 1 July 2020 को मंगल ग्रह के सबसे बड़े चंद्रमा की तस्वीर ली है, तो इस चंद्रमा का नाम बताएं। आंसर होगा फोबोस। ओके, देखिए मंगलयान है भारत का, उसने 1 July को ये तस्वीर ली है और फोटो लेते समय मंगलयान जो है वो मंगल ग्रह से करीब 7200 किलोमीटर दूर था और फोबोस जो ये चंद्रमा कहें, मून कहिए उसका, उससे 4200 किलोमीटर दूर था। ओके, मंगल पर दो चांद हैं, एक का नाम है फोबोस और दूसरे का नाम है डेमोस। ये दोनों नाम आप ध्यान रखना। ओके, फोबोस और डेमोस। तो मंगल ग्रह और पृथ्वी की जो दूरी है वो 12 करोड़ किलोमीटर है। ठीक है, तो इसरो का ये कहना है कि फोबोस के इस फोटो में बड़े क्रेटर यानी गड्ढे देखे जा सकते हैं। ओके, तो एक बहुत सारे गड्ढे हैं। अब मंगलयान की बात कर लें। देखिए इसको इसरो ने मंगलयान को 5 नवंबर 2013 को मार्स ऑर्बिटर मिशन के तहत आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया था। किस रॉकेट से किया था? तो PSLV रॉकेट से किया था। ओके, और वैज्ञानिकों ने पहले ही कोशिश में 24 सितंबर 2014 को मंगलयान को मार्स के कक्षा में स्थापित कर दिया था। और पहले ये योजना थी कि ये 6 मंथ तक ऑपरेट किया जाएगा इसको, उसके बाद ये इसकी जो ऊर्जा है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन बाद में इसरो के वैज्ञानिकों ने कहा कि इसके पास इतना ईंधन बचा हुआ है कि सालों तक ये काम कर सकता है और सिग्नल पृथ्वी में भेज सकता है पृथ्वी को। ओके, तो मंगल जो यान है वो अभी भी काम कर रहा है और ये बड़ी खुशी की बात है। मंगल मिशन पर 450 करोड़ रुपए की लागत आई थी, बहुत कम लागत आई थी। ओके, और इसको मंगल के सतह और उसके वातावरण के अध्ययन करने के लिए वहाँ भेजा गया था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी NHAI, national highway authority of India के अध्यक्ष सुखविंदर सिंह संधू का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया गया? आंसर है 6 मंथ के लिए बढ़ाया गया है।
और ये केंद्रीय कैबिनेट की नियुक्ति समिति है तो उसी ने इसको बढ़ाया है और अब वो 21 जनवरी 2021 तक वो काम कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, धम्म चक्र दिवस 2020 कब मनाया गया, किस दिन? आंसर होगा 4 जुलाई। ओके, देखिए ये दिवस जो है अलग-अलग साल में अलग-अलग डेज़ को आता है, आ, क्योंकि जुलाई महीने की पहली जो पूर्णिमा का दिन होता है उस दिन इसको मनाया जाता है। और ये दिवस जो है संस्कृति मंत्रालय और अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ उसके संयुक्त तत्वावधान में ये मनाया जाता है। भारत में समारोह भी होता है। ओके, और बुद्ध पूर्णिमा या वैशाख के बाद ये दिवस जो है बौद्ध धर्म का दूसरा सबसे बड़ा पवित्र दिन माना जाता है। ओके, बुद्ध पूर्णिमा या फिर वैशाख के बाद ये सबसे पवित्र दिन माना जाता है। ये दिवस क्यों मनाया जाता है, क्यों इम्पोर्टेंट है ये? देखिए गौतम बुद्ध जो है उन्होंने अपने 5 शिष्यों को इसी दिन जो है उपदेश दिया था पहली बार। ठीक है, कहाँ पर दिया था? तो उत्तर प्रदेश के सारनाथ में दिया था। तो इसी वजह से इस दिन को मनाया जाता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस 2020 कब मनाया गया? इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव्स 2020 ये कब मनाया गया? आंसर होगा 4 जुलाई। देखिए इसका भी डेट जो है वो बदलता रहता है हर साल, क्योंकि ये हर साल के जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है सहकारिता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए। ओके, और इस बार यूनाइटेड नेशंस ने अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाने के लिए एक मुहिम भी चलाई हुई है, cooperatives for climate action. Okay, cops for climate action. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले बता दूं कि 2020 का current affairs अवेलेबल है, PDF डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। 2019 का भी है current affairs और उसका बुक भी अवेलेबल है Amazon पे, तो डिस्क्रिप्शन जरूर देखना। अगला क्वेश्चन है, कोरोना की दवा विकसित करने के लिए ड्रग डिस्कवरी हैथकॉन ये किस मंत्रालय ने शुरू किया है ये प्रोजेक्ट? आंसर होगा दो मंत्रालय हैं, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ओके, दोनों के मंत्री हैं, जैसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन और एचआरडी मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशंक। तो उन्होंने 2 जुलाई को इस अभियान को लॉन्च किया, वर्चुअली किया, वर्चुअली मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। ओके, और ये देश भर के जो स्टूडेंट्स हैं, रिसर्चर्स हैं, उनको इसमें भाग लेने को न्योता दिया गया है। और ड्रग डिस्कवरी हैथकॉन है, इसको जो संचालित कौन करेगा तो ए आई सी टी ई करेगा, All India Council for Technical Education और C S I R Council of Scientific and Industrial Research. तो ये मिलकर इनिशिएटिव लिया है, उनको ये करना है। अगला क्वेश्चन है, आइसलैंड के राष्ट्रपति का नाम बताएं जो दूसरी बार चुने गए हैं। आंसर होगा गुडनी जोहानसन। ओके, उनको आइसलैंड का राष्ट्रपति वो दोबारा बनाया गया है, 4 साल का कार्यकाल होता है। आइसलैंड की राजधानी क्या है? रेकजाविक। ओके, अब मुद्रा क्या है? Icelandic krona.
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, फेयर एंड लवली से फेयर शब्द हटाने के बाद अब किस कंपनी ने अपने प्रोडक्ट से वाइटनिंग शब्द हटाने का फैसला लिया है? इसका आंसर होगा लॉरियल। ओके, देखिए ये सब जो बदलाव हो रहे हैं नामों में और जो कुछ नामों को हटाया जा रहा है वो सब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि अमेरिका में जो ब्लैक लिव्स मैटर ये जो अभियान चल रहा है उसके बाद काफ़ी इफेक्ट पड़ रहा है कंपनियों पर। तो ये कंपनी जो है अब ग्लो शब्द का इस्तेमाल करेगी वाइटनिंग के बदले। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत सरकार ने तमिलनाडु राज्य में कम आय वाले समूहों की मदद के लिए विश्व बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर के परियोजनाओं पर सिग्नेचर किए हैं, हस्ताक्षर किए हैं? आंसर होगा 250 मिलियन डॉलर। ओके, ये केंद्र सरकार और तमिलनाडु सरकार ने वर्ल्ड बैंक के साथ ये सिग्नेचर किए हैं 1 जुलाई को। इसमें यह होगा कि कम आय वाले जो समूह हैं उनको किफ़ायती आवास दिया जा सकेगा, ये कोशिश है इसकी। ओके, तो तमिलनाडु की बात हो रही है, राजधानी क्या है? चेन्नई, और गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित, और मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य के सरकारी दफ्तरों में मराठी भाषा का इस्तेमाल न करने पर कर्मचारियों और अधिकारियों का इंक्रीमेंट रोकने का आदेश जारी हुआ है? भाषा को लेकर इतनी सख्ती ये देखी जा रही है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। आंसर होगा महाराष्ट्र। ओके, देखिए वहाँ के जो सामान्य प्रशासन विभाग है उसी ने ये सर्कुलर जारी किया है और कहा है कि इस्तेमाल जरूर किया जाए, न करने वाले पर इंक्रीमेंट रोक दिया जाएगा। ओके, मराठी के अलावा कोई और भाषा इस्तेमाल करते हैं तो ठीक है। और ये जो विभाग है वो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के पास ही है फ़िलहाल, किसी दूसरे मंत्री के पास नहीं है। और शिवसेना को तो आप जानते हैं शुरू से ही मराठी भाषा के इस्तेमाल का वो मुद्दा उठाती रही है। तो तमाम जो भी सरकारी दफ्तर हैं उन सबको ये कहा गया। तो वहाँ के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और हाँ, एक सोशल कॉज की बात कर रहे हैं, उससे जुड़ी हुई बात है कि कोरोना महामारी में गिरती हुई अर्थव्यवस्था के बीच में बहुत सारे लोग हैं जो भोजन की बर्बादी में भी अभी भी योगदान कर रहे हैं। तो भोजन की बर्बादी को रोकने का एक संदेश देते हुए कुछ दिन पहले हम लोगों ने एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी, तो उसका लिंक हमने दिया हुआ है ऊपर में, तो वहाँ से आप देख सकते हो। तो उसको देखिए और लोगों को भी दिखाइए कि भोजन की बर्बादी कैसे बचाई जा सकती है। और इस वीडियो का PDF अवेलेबल हो गया मेरे बगल में, तो अभी डाउनलोड का लिंक है, क्लिक कीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, वरना लिंक गायब हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन से भी देख सकते हैं आप, PDF ले सकते हैं।